जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer Numerologist, Lal Kitab and Vaastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम भाग्य दर्पण उम्मीद की किरण में। आज इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे हनुमान जी की विशेष कृपा की और हनुमान जी के चमत्कार की। आप सबने सुना होगा, बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। वैसे तो कहा जाता है कि हनुमान जी का पवित्र मन से ध्यान करते ही वो शीघ्र प्रसन्न होकर के अपनी दिव्य कृपा दृष्टि से भक्तों का कल्याण करते हैं। और कहा जाता है जहां राम के नाम का स्मरण होता हो, जहां ना राम के नाम का सिमरन होता हो, जहां राम के नाम को लोग लेते हो, वहां हनुमान जी आकर के जरूर अपनी प्रेजेंस दर्ज कराते हैं, जरूर अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। किसी न किसी रूप में हनुमान जी वहां उपस्थित होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हनुमान जी आपके हर दुख को दूर कर दें और उनका आशीर्वाद पाने के लिए आप विशेष ललायित हैं, तो क्या करना है आपको? एक छोटा सा उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं। कौन सा ऐसा पेड़ है जिसकी पूजा करने से हनुमान जी की विशेष कृपा और विशेष चमत्कार आपको मिलते हैं? कौन सा ऐसा पेड़ है जिसके पत्तों के इस उपाय से प्रसन्न हो जाते हैं भगवान श्री महावीर? ऐसी मान्यता है कि यह पेड़ हनुमान जी को इतना प्रिय है कि इसकी पूजा करने के तुरंत बाद चमत्कार दिखाई देने लगता है लाइफ में। हिंदू धर्मशास्त्रों या सनातन धर्म में, शास्त्रों में, पुराणों में लिखा गया है कि हनुमान जी अजर और अमर हैं, इसलिए वो कलयुग में सबसे सक्रिय देवताओं में से एक हैं। माता सीता ने हनुमान जी को अमरता का वरदान दिया था और इसी वरदान के प्रभाव से हनुमान जी चिरंजीवी हैं। अगर संकट के दिनों में इनका नाम ही ले लिया जाए तो भी सारे संकट दूर हो जाते हैं। कौन ऐसा है वो पेड़ जो है हनुमान जी को विशेष प्रिय है? हनुमान जी के आराध्य देव तो आप जानते ही हैं, भगवान श्री राम, प्रभु श्री राम, जो कि विष्णु जी के अवतार हैं। और कहा जाता है कि विष्णु जी का जो वास है वो पीपल के वृक्ष में होता है, इसलिए पीपल का वृक्ष, इसके फल और इसके पत्ते हनुमान जी को बहुत प्रिय हैं, क्योंकि जहां प्रभु श्री राम हो वो चीज हो ही नहीं सकता कि हनुमान जी को प्रिय ना हो। तभी तो कहा जाता है कि पीपल के पेड़ की पूजा करने से शनिदेव तो अगर रुष्ट हैं तो वो तो सही हो ही जाते हैं, वो तो आपको अच्छे फल देते ही देते हैं, साथ में हनुमान जी की विशेष कृपा आपको प्राप्त हो जाती है। और जो भी व्यक्ति पीपल के पेड़ की पूजा करने के बाद पीपल के पत्ते को विधिवत हनुमान जी को भेंट करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। पीपल की पूजा करने से पैसों से जुड़ी समस्याएं, गंभीर रोग और कुंडली के दोष भी नष्ट हो जाते हैं।
शनिवार के दिन सुबह चार बजे उठकर गंगा जल मिले जल में स्नान करने के बाद अगर आसपास के किसी मंदिर में पीपल का पेड़ लगा है तो वहां जाकर सबसे पहले एक लोटा जल चढ़ाकर और एक दीपक जला दें, पांचमुखी दीपक आटे का बना लें, पांचमुखी दीपक जलाना है तो एक धूप बत्ती जरूर लगा दें। और अब उस पीपल के पेड़ की हल्दी, कुमकुम, चावल और पुष्प से पूजा करने के बाद उसी पीपल के पेड़ से अनुमति लेकर ग्यारह हरे पत्ते तोड़कर और उसको कलावे में बांधकर एक माला बना लें। और अगर संभव हो पाए तो अष्टगंध की स्याही से और अनार की कलम से उन पत्तों पर श्री राम लिख दें और सीधे हनुमान जी के मंदिर चले जाएं। ध्यान रहे, पहले उन पत्तों को गंगा जल से धो लें, तब इन पत्तों पर अष्टगंध में या तो गाय का घी मिला लें, उससे मिलाकर अष्टगंध थोड़ा शाही बन जाएगी, इंक बन जाएगी उसकी, हल्का सा घी मिलाकर अनार की कलम से इन पत्तों पर आप श्री राम लिख दें और इनकी माला बनाकर धागे में या विशेष रूप से अगर मैं कहूं कलावे में, मौली में, और हनुमान जी को चढ़ा दें। इस उपाय को कुछ ही समय करने के बाद आपको हनुमान जी की विशेष कृपा और चमत्कार दिखाई देने लगेंगे। आपके जीवन से सारे संकटों का नाश होना शुरू हो जाएगा। कलयुग के देवता अजर और अमर चिरंजीवी भगवान प्रभु श्री राम के अनन्य भक्त हनुमान जी की कृपा आप पर ना हो, ऐसा हो नहीं सकता है। बस आप ये छोटे छोटे उपाय करना शुरू करें और विशेष रूप से पीपल के पेड़ की पूजा करें। बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, हमारी हर वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।